जय हिंद दोस्तों। देखिए, यदि दोस्तों आप झारखंड पुलिस 2024 का फॉर्म भरने वाले हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपको हम 10 इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बताएंगे, 1 से लेकर के 10 तक। दोस्तों बहुत ही वीवीआई पॉइंट को मैंने इस वीडियो में शामिल किया है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देख करके जरूर जाइएगा, ठीक है। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग जानेंगे सबसे पहला क्वेश्चन कि कैसे एक सीट पक्का किया जाए, इस बार कैसे आप एक सीट पक्का ले सकते हो, क्योंकि नया syllabus दोस्तों आ चुका है, syllabus चेंज हो गया है, तो इस बार आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। दूसरा नंबर पॉइंट है कि किस सेक्शन पर ज़्यादा फोकस आपको करना पड़ेगा जिससे आपका सिलेक्शन जल्दी होगा। इसके बाद दोस्तों तीसरा है कि क्या इस बार सिलेक्शन लेना आसान हो गया है कि हार्ड हो गया है, इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। इसके बाद दोस्तों अगला पॉइंट है कि कैसे होगा आपका फाइनल ज्वाइनिंग, ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसके बाद इस बार जो कट ऑफ है वो कितना जाएगा, एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपकी क्या होगी, कितना नंबर लाने पर आपकी ज्वाइनिंग इस पे हो सकती है, तो ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ अभी से आपको क्या क्या पढ़ना है ये हम बताएंगे। साथ ही साथ एग्जाम में अभी आपके पास कितना टाइम है, साथ ही साथ फिजिकल में अभी कितना समय है ये भी आपको बताएंगे। इसके साथ ही साथ दोस्तों क्या सीट बढ़ेगा या फिर नहीं बढ़ेगा, इस बारे में भी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद दोस्तों फिजिकल कैसे क्लियर करें, फिजिकल की क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कैसे उसको पास करोगे ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ दोस्तों पिछली भर्ती से हम क्या सीख सकते हैं, झारखंड पुलिस की अभी तक जितनी भी भर्ती हुई है उससे हमें क्या सीखना चाहिए, क्या क्या उससे हम ले सकते हैं पॉइंट जिससे हम इस पे अप्लाई करेंगे ताकि हमारा रिजल्ट हो सके। तो सारे ए टू जेड दोस्तों वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो यदि आप झारखंड पुलिस का फॉर्म भरने वाले हो जो कि 15 जनवरी से ऑनलाइन चालू होने वाला है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देख के जाइएगा। इसके बाद दोस्तों आप फॉर्म को जरूर से जरूर फिलअप कीजिएगा। एक बात क्लियर कर देते हैं कि दूसरे राज्य के विद्यार्थी भी फॉर्म को भर सकते हैं, क्योंकि विज्ञापन में लिखा है दोस्तों कि भारत के नागरिकों से आवेदन मांगा जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि भारत के नागरिक एलिजिबल हैं, आप किसी भी स्टेट के हो, बशर्ते आपको जनरल कैटेगरी से फॉर्म को भरना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं झारखंड पुलिस नया भर्ती 2024 के बारे में, ठीक है, जिसका वैकेंसी दिसंबर 2023 में ही जारी हो गया है, जिसका अप्लाई 15 जनवरी से चलेगा। तो देखिए टोटल नंबर जो सीट निकला दोस्तों 4919 फिलहाल सीट है, लेकिन ये सीट दो दोस्तों ये आपका रहेगा नहीं, ये सीट इंक्रीज होगा, ठीक है। दिमाग में इतना रखो कि सीट आपका बढ़ेगा। कितना बढ़ेगा दोस्तों, तो जहां तक मुझे लगता है कि जितना अभी वैकेंसी है लगभग मान के चलिए कि इतना ही सीट और बढ़ने की पॉसिबिलिटी है, ठीक है, और बढ़ने की संभावना है। तो जैसे ही सीट बढ़ोतरी का न्यूज आएगा हम आप लोगों को वीडियो बना करके बता देंगे, लेकिन सीट कुछ ना कुछ तो सीट बढ़ने का संभावना है, ठीक है। तो सीट बढ़ेगा, आप टेंशन मत लीजिए। योग्यता की बात करेंगे दोस्तों, इस पे योग्यता मांगा है साधारण सा टेंथ पास यदि आप हैं तो फॉर्म को आप भर पाओगे। इस पे परसेंटेज वगैरह का भी कोई दिक्कत नहीं होता फॉर्म भरने में, कितनों भी मार्क्स से भर दीजिएगा, ठीक है। एक बात दोस्तों आप लोगों को बोलना चाहेंगे कि 2024 शुरू हो गया है। 2024 में अभी जितना वैकेंसी आएगा, बहुत तरह का वैकेंसी आ रहा है, रेलवे का, एसएससी का, बैंक का, पुलिस का, डिफेंस का, आर्मी, एसएससी जीडी वगैरह जो भी है, एमटीएस के साथ साथ, तो सबका वीडियो पूरे साल भर आपको हम बना बना करके वीडियो बढ़िया से समझाएंगे। तो आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि पूरे साल भर आप लोगों को अपडेट मिलता रहेगा, ठीक है। तो सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पे प्रेस जरूर करके रखिएगा। तो देखिए दोस्तों, यहां पर सीट समझ में आ गया, योग्यता आपको समझ में आ गया। सबसे पहले बात कर लेते हैं एज को लेकर के, एज का आपका फंडा क्या है। तो देखिए एज जो है दोस्तों, अभी आपका कितना उम्र है इससे कोई मतलब नहीं है, आपका उम्र जो है कब से काउंट करेगा, इस तिथि को आपको जानना जरूरी है। तो ध्यान दीजिएगा, एक अगस्त एक आठ दो हजार तेईस को आपका मिनिमम उम्र 18 साल होना चाहिए और 1 अगस्त 2019 को आपका अधिकतम उम्र देखेगा। इस तिथि को देखिए कि आपका एज हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। मिनिमम उम्र यदि देखना है तो इस तिथि को देखोगे और यदि मैक्सिमम उम्र देखना है तो इस तिथि को देखोगे, ठीक है, क्योंकि विज्ञापन में लिखा है कि आपका उम्र इस इन दो तिथियों पर काउंट करेगा। अब बात करते हैं उम्र कितना मांगा है, तो देखिए यदि आप you are हो, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो या फिर ई डब्ल्यू एस हो, ठीक है, तो आपका 18 से 25 साल उम्र इस पे मांगा है, ठीक है। यदि आप दोस्तों बी सी वन या फिर बी सी टू हो तो आपका उम्र 18 से 27 साल मांगा है, दो साल इनको छूट मिल गया। इसके अलावा यदि दोस्तों आप महिला हो, ठीक है, तो महिला का दोस्तों तीन साल छूट मिला, 18 से 28 साल एज हो जाएगा। इसके अलावा यदि आप S C S T category के विद्यार्थी हो, महिला हो या पुरुष, तो आपको पांच साल छूट मिलेगा, 18 से 30 साल हो गया, ठीक है। ये एज लिमिट है, कोई दिक्कत है तो बताइए। एज आपका इन दो तिथियों पर देखा जाएगा, अभी आपका एज क्या है इससे मतलब नहीं है। ये है दोस्तों एज लिमिट, उम्मीद आप लोगों को दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब आप बोलोगे कि दूसरे राज्य के स्टूडेंट कहां पर आएंगे, तो दूसरे राज्य के स्टूडेंट यहां पर काउंट किए जाएंगे, ठीक है, इस पे काउंट किया जाएगा। 18 से 25 साल आपको आरक्षण नहीं मिलेगा, आप दूसरे राज्य के विद्यार्थी जनरल कैटेगरी में आइएगा। अप्लाई करने में कितना पैसा लग रहा है, तो देखिए दोस्तों इस पर सौ रुपया पैसा लगेगा। किसका किसका, इन सब का दोस्तों सौ रुपया पैसा लगेगा, बाकी एस सी एस टी का पचास रुपये पैसा लगेगा फॉर्म भरने के लिए। दूसरे राज्य के विद्यार्थियों का भी फिफ्टी रुपीज इस पे पेमेंट लगेगा।
कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब बात कर लेंगे दोस्तों इस पे सैलरी आपको कितना मिलेगा सिलेक्शन होने के बाद। तो देखिए दोस्तों सैलरी जहां तक दोस्तों इस पे लिखा है कि 21,700 से लेकर के 69,100 के बीच आपका इस पे सैलरी मिलेगा। तो ओवरऑल यदि देखा जाए सब चीज जोड़ करके तो लगभग दोस्तों 30,000 के आसपास इस पे इन हैंड सैलरी आपको मिलेगा शुरू शुरू में जब आप ज्वाइन करोगे। हालांकि आगे चल के सैलरी काफी अच्छा खासा बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये इसका सैलरी रहता है। अप्लाई डेट की बात करेंगे दोस्तों, अप्लाई डेट समझ लीजिए यहाँ पर। तो देखिए अप्लाई होगा 15 जनवरी से, 15/1/24 से ऑनलाइन चालू हो रहा है, रजिस्ट्रेशन इस दिन से शुरू हो जाएगा। लास्ट डेट रहेगा दोस्तों 14 फरवरी 2024, ठीक है। तो यही इसका लास्ट डेट है। हालांकि जेएसएससी कोई भी वैकेंसी को थोड़ा सा आगे बढ़ा ही देती है, तो बाद में बढ़ेगा या फिर नहीं बढ़ेगा उसकी बात अभी फिलहाल आप छोड़ दो। फिलहाल आपके पास दो डेट है, 15 जनवरी से ऑनलाइन चालू होगा, 14 फरवरी तक लास्ट डेट रहेगा, तो भर दीजिएगा, ठीक है। और हाँ, 20 से लेकर के 20 फरवरी से लेकर के 22 फरवरी तक आप फॉर्म में एडिट भी कर पाओगे, ठीक है। यदि फॉर्म भरते समय कुछ मिस्टेक हो जाता है, गलती हो जाता है, तो आप उसको सुधार सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर लेंगे दोस्तों सिलेक्शन का प्रक्रिया क्या है, चयन प्रक्रिया। देखिए इसके बाद आपको हम सारा ए टू जेड बताएंगे। चयन प्रक्रिया को समझिए दोस्तों, सबसे पहला जो प्रक्रिया है वो है फिजिकल, ठीक है। सबसे पहले आपका फिजिकल होगा, इस पे पहला प्रोसेस एग्जाम नहीं होगा। तो दूसरा प्रोसेस दोस्तों वो है मेडिकल, ठीक है। फिजिकल के बाद क्या होगा, मेडिकल टेस्ट होगा। इसके बाद लास्ट में आपका होगा परीक्षा, आपका एग्जाम होगा, ठीक है। लेकिन एक चीज ध्यान दीजिएगा कि यही आपको सिलेक्शन दिलाएगा, एग्जाम के आधार पर ही आपका सिलेक्शन होगा। आपका फिजिकल क्या है, केवल पास करना है, केवल पास के लिए है, ठीक है। इस पे आपको कोई नंबर नहीं मिलेगा फिजिकल में, केवल आपको क्वालिफाई कर जाना है, ठीक है। तो फिजिकल के बारे में हमने पिछले वीडियो में आपको बता ही दिया कि फिजिकल में क्या क्या चाहिए, आप लोग समझ ही गए होंगे। हाइट 160 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है, सभी का। बाकी एस सी एस टी का दोस्तों 155 सेंटीमीटर, छाती मांगा है 81 सभी का और 79 सेंटीमीटर बाकी एस सी एस टी का। और महिलाओं का 148 सेंटीमीटर हाइट मांगा है। और रनिंग की बात करेंगे तो 10 किलोमीटर रनिंग होगा पुरुष का, 1 घंटा टाइम मिलेगा, और महिलाओं का 5 किलोमीटर का रनिंग होगा, आधा घंटा टाइम मिलेगा। तो ये फिजिकल के बारे में हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, इस वीडियो में हम लोग फिजिकल के बारे में चर्चा नहीं करेंगे, ठीक है। अब दोस्तों आपको हम ये बताते चलें कि जो भी आपने सवाल किया था, ठीक है, ये वीडियो जिस टॉपिक पर है उस टॉपिक के बारे में अब हम लोग बात कर लेते हैं। तो देखिए पहला जो सवाल है कि कैसे एक सीट पक्का किया जाए, नया syllabus है। तो देखिए दोस्तों syllabus नया हो या कुछ भी हो, आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। सबसे पहला प्रोसेस क्या है, फिजिकल है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो रनिंग का प्रैक्टिस आप जोरदार करो।
और केवल रनिंग करना ही पर्याप्त नहीं है, ठीक है। यदि आपको एक सीट पक्का लेना है तो आपको एग्जाम पे भी उतना ही फोकस करना पड़ेगा जितना आप रनिंग पे कर रहे हो। रनिंग तो बस क्वालिफाई के लिए है, जैसे ही आप दौड़ पास कर जाओगे हो गया आपका, फिर एडमिट कार्ड आएगा एग्जाम के लिए। आपका जो कट ऑफ बनेगा, जो फाइनल सिलेक्शन होगा, वो आपका एग्जाम के बेस पर ही आधारित होगा, ठीक है। एग्जाम पर ही आपका रिजल्ट बनेगा। तो नया syllabus हो या कुछ भी, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बस आपको कंसिस्टेंसी के साथ फोकस करना है और एकदम पढ़ना है। इस बार syllabus आसान ही हुआ है, एक तरह से सोचोगे तो आसान ही syllabus है, ज़्यादा टफ नहीं है। तो अभी हम आगे आप लोगों को बहुत सारा बात बताएंगे। दूसरा नंबर पॉइंट है कि किस सेक्शन पर ज़्यादा फोकस करें। तो देखिए दोस्तों, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो देखिए दोस्तों, जब आप इसका syllabus देखिएगा तो इस पे दो पेपर है, एक जो है आपका वो भाषा पेपर है और दूसरा आपका जीएस पेपर है। तो यदि आपको दोस्तों अच्छा से अच्छा स्कोर करना है तो सबसे पहले तो आपको पेपर वन में अच्छा से अच्छा मार्क्स लाना पड़ेगा। आप जो भी पेपर लीजिए, हिंदी लीजिए, खोरठा लीजिए, बांग्ला, उर्दू, तो इन सब में से आप कुछ भी लीजिए, इसमें आपको बेहतर से बेहतर स्कोर करना है। इसके साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो पेपर टू है इस पे आपका हिंदी है, हिंदी से पूछेगा 50 क्वेश्चन। इसके बाद दोस्तों आपका मैथ रीजनिंग है 25 क्वेश्चन और जीके है दोस्तों 25 क्वेश्चन। तो आपको फोकस सबसे ज़्यादा कहाँ करना है, एक तो लैंग्वेज पेपर पर और दूसरा दोस्तों हिंदी। देखिए ये एक स्कोरिंग टॉपिक है, हिंदी में ग्रामर पूछेगा, पैसेज पूछेगा, मुहावरा पूछेगा, सेंटेंस सुधारने देगा, सेंटेंस का शुद्धिकरण करने बोलेगा, तो इस तरह का क्वेश्चन पूछेगा। यदि आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, बढ़िया से तैयारी करोगे तो आपका हिंदी में दोस्तों 50 में से 45 प्लस तो आराम से आएगा, यदि आप दिमाग लगाइएगा तो, ठीक है, क्योंकि ये एक स्टैटिक टॉपिक है, ठीक है। ये क्या है, करंट अफेयर्स नहीं है ये दोस्तों। व्याकरण में यदि आपको पकड़ होगा अच्छा खासा, तो हिंदी में यदि आपकी अच्छी खासी मजबूती है तो आप इस पे अच्छा से अच्छा स्कोर कर सकते हो। और मैथ दोस्तों ज़्यादा इस पे टफ नहीं पूछेगा, टेंथ लेवल का मैथ पूछेगा, टेंथ लेवल का सारा क्वेश्चन आएगा। और जीके दोस्तों इस पे झारखंड जीके भी कुछ कुछ क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, तो इन सब में आप अच्छा से अच्छा स्कोर कर सकते हो। लेकिन दो चीज ध्यान दीजिएगा, एक तो लैंग्वेज पेपर और दूसरा आपका हिंदी। और ये दोस्तों हिंदी यही आपका सबसे अच्छा रिजल्ट बनाएगा। दूसरी बात, जो जो विद्यार्थी पेपर वन में हिंदी लोगे उनका तो और अच्छा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ भी हिंदी पढ़ना होगा, आपका पेपर वन में भी हिंदी पढ़ना होगा, तो दोनों जगह हिंदी हो जाएगा, तो आपका तैयारी थोड़ा सा और बोल्ड हो सकता है। लेकिन ये सब स्टूडेंट के साथ काम नहीं करेगा, किसी विद्यार्थियों को हिंदी हार्ड लगता है, किसी को आसान लगता है। तो यदि आप पेपर वन में मानते हैं संथाली लेते हो, खोरठा लेते हो, तो उन सारे सब्जेक्ट्स में भी आप अच्छा से अच्छा स्कोर कर सकते हो। लेकिन दोस्तों हिंदी आपको पढ़ना ही पड़ेगा, हिंदी 50 क्वेश्चन पेपर टू में रखा हुआ है, ठीक है। तो आपको ज्यादा फोकस कहाँ करना है, इस हिंदी में और पेपर वन में। अब दोस्तों जो आपका अगला सवाल है दोस्तों, वो क्या है कि क्या इस बार सिलेक्शन लेना आसान है या हार्ड है। तो देखिए दोस्तों, यदि इस पे दो बिंदु पर हम लोग बात करेंगे, जो विद्यार्थी बोल रहे हैं कि सिलेक्शन लेना आसान है, अब आसान क्यों है? क्योंकि सब समझ रहा है कि फिजिकल होगा पहले, मेडिकल होगा, तो लगभग 50% स्टूडेंट क्या होगा, छंटा जाएगा फिजिकल मेडिकल में, बाकी पहुंचेगा एग्जाम में, तो वहां पर कट ऑफ कम जाएगा। ये भी सोच ठीक है, लेकिन इस पॉइंट को भी आप देखो कि यदि हम देखेंगे तो देखिए 8 साल के बाद वैकेंसी आया है, ठीक है, 8 साल के बाद सबका तैयारी बढ़िया है, किसी का तैयारी दोस्तों ऐसा मत समझो कि कम है, तो सबका तैयारी इस पे काफी अच्छा खासा है दोस्तों। ये मोस्ट अवेटेड वैकेंसी है, तो जो विद्यार्थी फिजिकल निकाल लेगा, ऐसा मत समझना कि सबका तैयारी कम रहेगा, ऐसा थोड़ी है कि सब मतलब ऐसे ही फिजिकल पास कर गया, आगे उसका कुछ तैयारी नहीं है एग्जाम के लिए, वो ऐसा कुछ नहीं होता है। जो विद्यार्थी फिजिकल पास कर जाएगा वो भी तो ध्यान से बढ़िया से तैयारी करेगा। तो फिजिकल निकालने से पहले आप ये मत सोचिए कि मेरा फिजिकल निकलेगा तब हम पढ़ाई शुरू करेंगे, तो फिर आप यहाँ पर फंस जाओगे, ठीक है। अभी से आप फॉर्म जब आ गया है, वैकेंसी आ गया है, तो अभी से आप एग्जाम पर फोकस करना चालू कर दीजिए। बाकी आप रनिंग सुबह में करो, दोपहर में करो, शाम में करो, रनिंग तो आपको करना ही पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में बैठना है तो रनिंग करना होगा। तो दोस्तों एग्जाम ही आपको काम देगा, ठीक है, एग्जाम को हल्के में मत लीजिएगा। तो इस बार सिलेक्शन लेना दोस्तों ना आसान है ना हार्ड है। यदि आपका तैयारी अच्छा खासा है तो आपके लिए आसान है, और यदि आप नहीं पढ़ोगे तब आपके लिए हार्ड है, केवल फिजिकल में क्वालिफाई कर जाओगे, एग्जाम में देखोगे बहुत ज़्यादा कट ऑफ चला जाएगा। तो जो विद्यार्थी तैयारी करेगा जम के, उसके लिए इस बार सिलेक्शन लेना बिल्कुल आसान है, ठीक है। अब दोस्तों तीसरा जो सवाल है कि कैसे होगा फाइनल ज्वाइनिंग, तो ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि सबसे पहले आपका फिजिकल होगा, इसके बाद मेडिकल होगा, फिर एग्जाम होगा। एग्जाम के आधार पर ही आपका कट ऑफ बनेगा और आपका फाइनल ज्वाइनिंग हो जाएगा, ठीक है। अगला है कि कितना कट ऑफ जाएगा, तो देखिए दोस्तों कितना कट ऑफ जाएगा, पिछली बार यदि देखेंगे तो जो भी कट ऑफ गया था उससे अब कोई मतलब नहीं है, ठीक है, क्योंकि इस बार बहुत सारे विद्यार्थी फिजिकल और मेडिकल में छटा जाएंगे, बाकी विद्यार्थी वहां पर पहुंचेगा एग्जाम में। तो दोस्तों आपको क्या कोशिश करना है कि जो भी आप दे रहे हैं एग्जाम, इसका जो एग्जाम होगा तो टोटल जितना भी मार्क्स आएगा उसमें से कोशिश कीजिए कि 80% से अबव मार्क्स हम लाएंगे, ठीक है, 80% प्लस मार्क्स लाने की आप कोशिश कीजिएगा, बाकी कट ऑफ कुछ भी जाए, ठीक है। 80% से यदि आप अबव मार्क्स ले आते हो, ऊपर मार्क्स ले आते हो, तो आपका सिलेक्शन इस पे पक्का होगा, ठीक है। तो आप टारगेट बनाओ कि 80% से ऊपर मुझे नंबर लाना है हर हाल में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और जो पेपर वन था उस पर लगभग 90 से ऊपर लाने की कोशिश करना, और लाया जा सकता है, लाया जा सकता है, कोई बड़ा बात नहीं है, ठीक है।
इसके बाद दोस्तों अभी से क्या क्या पढ़ें, तो अभी से आपको सबसे ज्यादा फोकस करना है हिंदी व्याकरण में। हिंदी को पकड़ लीजिए क्योंकि वहां 50 नंबर है, ठीक है। इसके साथ साथ जीके पढ़ो, मैथ जितना भी झारखंड में अभी जो भी एग्जाम हुआ है सबका क्वेश्चन पेपर निकालो और मैथ देखो कि जेएसएससी का मैथ पूछने का ढंग क्या है, क्या पूछती है, उस तरह से दोस्तों टॉपिक वाइज स्टडी करो। इसके साथ साथ दोस्तों जो टॉपिक आपको समझ में नहीं आया यूट्यूब पे देखो, उस टॉपिक को क्लियर करो, ठीक है। इसके साथ साथ एग्जाम में अभी कितना समय बचा हुआ है ये भी जानना जरूरी है। तो देखिए दोस्तों अभी तो फॉर्म अप्लाई चल रहा है, फरवरी तक तो फॉर्म ही भराएगा, बाद में 10-15 दिन डेट भी बढ़ता है, तो मान के चलते हैं कि मार्च दोस्तों आपको फॉर्म भरने में मार्च तक आपका फॉर्म भराएगा। इसके बाद आपका मार्च, अप्रैल, मई तक दोस्तों आपका दौड़ होने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि सारा प्रोसेस करने में लगभग एक दो महीने तो लगेगा। मई तक दौड़ लेगा, फिर उसका क्लियर करेगा, लगभग मान के चलिए कि जून के बाद ही आपका एग्जाम होगा। तो अभी आपके पास अच्छा खासा टाइम है, तो यदि आप लेना चाहते हैं तो आप पाँच छः महीना टाइम है, मस्त तैयारी करो, आपका एक सीट पक्का होगा, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे कि क्या सीट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। तो सीट दोस्तों जहां तक लगता है सीट हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ सीट यहां पर बढ़ेगा, तो जो भी होगा फर्दर अपडेट्स हम आप लोगों को बता देंगे। इसके बाद फिजिकल क्लियर कैसे करें, तो देखिए दोस्तों आपको क्या करना है, फिजिकल के लिए दोस्तों कम से कम इस पे आपको डेली प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बिना प्रैक्टिस का आपका फिजिकल नहीं निकलेगा। फिजिकल में जो है आपका हाइट तो आप कुछ कर नहीं सकते, जो है वो है। चेस्ट दोस्तों आप पुशअप करके बना सकते हो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को मैंने देखा है जो कि चेस्ट में छटा जाते हैं, तो यदि आपका चेस्ट थोड़ा बहुत कम है तो आप पुशअप वगैरह करके चेस्ट को बनाइए। इसके साथ साथ रनिंग का एकदम रेगुलर प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा। तो रनिंग का दोस्तों एकदम हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस होना चाहिए, बिना प्रैक्टिस का आपका रनिंग नहीं होगा। और एग्जाम में बैठना है तो रनिंग आपको निकालना पड़ेगा, तो कम से कम डेली दो किलोमीटर पांच किलोमीटर दौड़ने का प्रैक्टिस करो, ठीक है। मेन जरूरी है दोस्तों वहां पर लगातार दौड़ते रहना। बहुत सारे विद्यार्थी होते हैं दस मिनट बारह मिनट दौड़ने के बाद हांफने लगते हैं, वहां पर आपको एक घंटा तक दौड़ना है, बहुत बड़ी बात है, ठीक है। इसके बाद पिछला भर्ती से क्या सीखें, तो पिछला भर्ती से दोस्तों यही आपको सीखना है कि इस बार आपका फिजिकल पहले है, इस बार आपका एग्जाम पहले नहीं होगा। तो फिजिकल में दिमाग लगाइए, रनिंग को निकालिए, इसके साथ साथ एग्जाम पर सबसे ज़्यादा फोकस कीजिए, तब आपका दोस्तों एक सीट पक्का यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है। तो यदि आप झारखंड पुलिस निकालना चाहते हैं तो दस जो हम पॉइंट बताएं, इन दसों पॉइंट को ध्यान रखिएगा। हिंदी को हल्के में मत लीजिएगा, हिंदी ही आपका यहाँ पर सिलेक्शन दिलाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आगे जो भी अपडेट्स आएगा हम आप लोगों को वीडियो बना करके दे देंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलता है अगली वीडियो में, जय हिंद।